Ahoi mata ki kahani. कहानी सुनते समय बीच बीच में हुंकारा भरते जाएं। एक साहूकार था जिसके सात बेटे थे, सात बहुएं तथा एक बेटी थी। दीपावली से पहले कार्तिक बदी अष्टमी को सातों बहुएं अपनी इकलौती ननंद के साथ जंगल में खदान में मिट्टी लेने गई। जहां से वे मिट्टी खोद रही थी वहीं स्याऊ सेहे की मान थी। मिट्टी खोदते समय ननंद के हाथ सेई का बच्चा मर गया। स्याऊ माता बोली कि अब मैं तेरी कोख बांधूंगी। तब ननंद अपनी सातों भाभियों से बोली कि तुम में से कोई मेरे बदले अपनी कोख बंधवा लो। सब भाभियों ने अपनी कोख बंधवाने से इनकार कर दिया, परंतु ननंद के बदले छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद उसके जो लड़का होता वो सात दिन बाद मर जाता। एक दिन पंडित को बुलाकर पूछा कि क्या बात है, मेरी संतान सातवें दिन क्यों मर जाती है? तब पंडित जी ने कहा कि तुम काली गाय की पूजा किया करो। काली गाय स्याहू माता की भाईली है, वह तेरी कोख छोड़ देगी, तब तेरा बच्चा जिएगा। इसके बाद से वह बहू प्रातःकाल उठकर चुपचाप काली गाय के नीचे साफ सफाई आदि कर जाती थी। गौ माता ने सोचा, आजकल कौन मेरी सेवा कर रहा है, सो आज मैं देखूंगी। गौ माता खूब सवेरे उठ गई और देखती है कि साहूकार के बेटे की बहू उसके नीचे सफाई कर रही है। गाय माता उससे बोली कि किस चीज़ की इच्छा है जो तू मेरा इतना काम कर रही है? साहूकार की बहू बोली कि स्याऊ माता तुम्हारी भाईली है, उन्होंने मेरी कोख बांध रखी है, सो मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा अच्छा। तब गौ माता सात समुंदर पार अपनी भाईली के पास उसको लेकर चली। रास्ते में कड़ी धूप थी, इसलिए दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गई। थोड़ी देर में एक सांप आया और उसी पेड़ पर गरुड़ पक्षी का बच्चा था, उसको मारने लगा। तब साहूकार की बहू ने सांप को मारकर ढाल के नीचे दबा दिया और बच्चों को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पंखनी आई तो वहाँ खून पड़ा देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। तब बहू बोली कि मैंने तेरे बच्चों को मारा नहीं, बल्कि सांप से तेरे बच्चों को रक्षा की है, मैंने तेरे बच्चों की रक्षा की है। यह सुनकर गरुड़ पक्षी बोली कि मांग, तू क्या मांगती है? वह बोली, सात समुंदर पार स्याऊ माता रहती है, मुझे तू उसके पास पहुंचा दे। तब गरुड़ पक्षी ने दोनों को अपनी पीठ पर बिठाकर स्याहू माता के पास पहुंचा दिया। स्याहू माता उन्हें देखकर स्याहू माता उन्हें देखकर बोली, आ बहन बहुत दिनों में आई है। फिर कहने लगी कि बहन मेरे सर में जूं पड़ गई है। तब साहूकार की बहू ने सलाई से उसकी जुएं निकाल दी। इस पर स्याहू माता प्रसन्न होकर बोली कि तूने मेरे सिर में बहुत सलाई गिरी है, इसलिए तेरे सात बेटे और सात बहुएं हों। वह बोली कि मेरे एक भी बेटा नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे? स्याहू माता बोली क्या बात है? तब वो बोली मुझे वचन दे तो बताऊं। स्याह माता बोली वचन दिया। तब साहूकार की बहू बोली मेरी कोख तो तुम्हारे पास बंद पड़ी है। यह सुनकर स्याहू माता बोली कि तूने तो मुझे ठग लिया, मैं तेरी कोख खोलती तो नहीं, परंतु अब खोलनी पड़ेगी। जा, तेरे घर पे सात तुझे सात बेटे और सात बहुएं मिलेंगी। तू जाकर उजमन करना, सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई करना। वह लौटकर घर आई तो वह वहाँ देखा सात बेटा सात बहू बैठी हैं। वह बड़ी खुश हो गई। उसने सात अहोई बनाई, उजमन किए तथा सात कढ़ाई की। अष्टमी के दिन जेठानियाँ आपस में कहने लगी कि जल्दी जल्दी पूजा कर लो और बच्चों से कहा अपनी चाची के घर जाकर देखा कि वो अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने जाकर कहा कि वो कुछ मांड रही है, खूब उजमन हो रहा है। ये सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी घर आई और जाकर कहने लगी कि तूने कोख कैसे छुड़ाई। वह बोली, तुमने तो कोख बंधाई नहीं, मैंने कोख बंधा ली। अब शाहू माता ने प्रसन्न होकर मेरी कोख खोल दी है। स्याहू माता ने जिस प्रकार बहू की कोख खोली उसी प्रकार सबकी खोले, खोटी की खरी अधूरी की पूरी। जय अहोई माता। अब इसके बाद हम ये hoi ki kahani के जो सात गेहूं के आखे हैं इनको आप पल्ले में बांध लें और दूसरे आखे लेकर अब हम बिंदायक जी की कहानी सुनेंगे। बोलिए अहोई माता की जय। जय बिंदायक जी महाराज। एक अंधी बुढ़िया माई के पति, बेटा व बहू थे। वे लोग बहुत गरीब थे। बुढ़िया माई रोज गणेश जी की पूजा करती थी। एक दिन गणेश जी उससे प्रसन्न हुए और बोले कि मुझसे कुछ मांग। तब बुढ़िया बोली कि मुझे कुछ भी मांगना नहीं आता है। तब गणेश जी बोले, तेरे बेटे बहू से पूछ ले। अब वो अपने बेटे बहू से पूछने गई कि मेरे को गणेश जी बोल रहे हैं कुछ मांग ले, तो क्या मांगूं? तब वो अपने बेटे से पूछी। तब बेटा बोला कि माँ धन मांग ले। बहू से पूछा तो उसने कहा माँ पोता मांग ले। तब माई ने सोचा कि ये दोनों तो अपने मतलब की मांग रहे हैं, तो उसने पड़ोसन से पूछा। पड़ोसन बोली क्यों तो तू धन मांगे, क्यों तू पोता मांगे, कुछ अपने लिए भी मांग, अपने लिए दीदा गोडा मांग ले। तब घर आई, आकर माई ने सोचा कि ऐसी चीज़ मांगनी चाहिए जो बेटे बहू भी राजी हो जाए और अपना मतलब भी हो जाए। दूसरे दिन गणेश जी आए और बुढ़िया माई कहने लगी, हे गणेश जी दीदा गोडा देव, सोने के कटोरे में पोता को दूध पोता देऊँ, पीता देखूँ, अमर सुहाग देव, निरोगी काया देव, सभी सुख देव। गणेश जी बोले, बुढ़िया माई तूने कहा था मांगना नहीं आता, पर तूने तो मुझे ठग लिया, सब कुछ तो मांग लिया और कहती थी कुछ मांगना नहीं आता है, पर ठीक है ऐसा ही होगा। और अंतर्ध्यान हो गए। बुढ़िया माई के पास वैसा ही सब कुछ हो गया। हे गणेश जी महाराज, जैसा बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना। बोलो श्री बिंदायक जी महाराज की जय, अहोई माता की जय। अब ये जो गणेश जी की कहानी के आँखें हैं इनको जल में डालकर आप सूर्य देव को अर्घ दे दें। बोलिए बिंदायक जी महाराज की जय।